हेलो my dear students, कैसे हैं आप सभी? चलिए आज की शुरुआत करते हैं। आज हम लोग मॉडल पेपर थ्री लेकर आए हैं dear students. Class tenth UP board का जो न्यू पैटर्न है, जो कि इस वर्ष पूछा जाने वाला सवाल है, उसका मॉडल पेपर थ्री लेकर के आप लोग के बीच में आए हैं। जनरल इंस्ट्रक्शन आप लोग को कंटिन्यूसली मैं तीन दिन से, दो दिन से लगातार करवा रहा हूँ। फिर से एक बार उस पर हम लोग बात कर लेते हैं। पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चन पेपर पढ़ने के लिए दिया जाएगा। सारे क्वेश्चन कंपलसरी होंगे। क्वेश्चन पेपर दो भागों में सेक्शन ए और बी में डिवाइड होगा। सेक्शन ए एमसीक्यू टाइप होगा, जिसका आंसर आपको एमआर सीट में देना होगा। सेक्शन बी जो कि डिस्क्रिप्टिव होगा, उसका आंसर आपको अपनी कॉपी में देना होगा। और प्रत्येक क्वेश्चन के सामने उसका कितने मार्क्स का है वो दिया हुआ है। तो रोज़ाना की भांति हम लोग सेक्शन ए का जो पहला, दूसरा और तीसरा क्वेश्चन है, जो कि अनसीन पैसेज होता है, उसको लास्ट में करते हैं। तो पहले हम लोग क्वेश्चन नंबर फोर से आते हैं। हम्म, यहाँ से शुरुआत करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर से हम लोग शुरुआत करते हैं। चलिए इसको पढ़ते हैं। पहले क्वेश्चन नंबर फोर को ध्यान से पढ़ते हैं। इसमें कहा गया है, इसमें कहा गया है, थोड़ा सा इसको साइज कम कर लीजिए। यस, ये क्वेश्चन नंबर फोर कहा गया, choose the correct option to answer the following. Answer देना है आपको नीचे दिए गए प्रश्नों का। Four to eight, four question है इससे रिलेटेड। पहला सेंटेंस जैसे लिखा हुआ है, the earth round the sun, पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है। तो क्या हो जाएगा, the earth revolves around the sun, है ना, प्रेजेंट डेफिनेट टेंस, घूमती है ना, कंटिन्यूअस है ना, प्रेजेंट, हाँ रेगुलर चलती है, उसकी आदत स्वभाव है उसका, तो हाँ को उसको हम लोग अक्सर प्रेजेंट इंडेफिनिट में रखते हैं। The earth moves around the sun, the earth moves around the sun. उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर फाइव देखिएगा, if you write a book you are, अगर आप एक बुक लिखते हैं तो आप क्या हैं। अब अगर आप एक पुस्तक लिखते हैं तो आप क्या हैं, ऑथर हैं, सिंगर हैं, डांसर हैं, नन ऑफ these. Definitely आप ऑथर हैं। अगर आप पुस्तक लिखते हैं तो आप ऑथर हैं। उसी प्रकार क्वेश्चन नंबर एट देखिए, storm clouds the scene were dark before. ये, ये एक प्रकार से वर्ड का डिसऑर्डर क्रम में दिया हुआ है, आपको इसको रीऑर्डर करना है, आपको इसको सही क्रम में करना है। तो आपको सबको पढ़ना है और उसका सेंस निकालना है। ऑटोमेटिकली आप समझ जाओगे कि इसका क्रम क्या होगा। हमको पता है सब्जेक्ट होना चाहिए पहले, फिर वर्ब होना चाहिए, इसके बाद फिर आपको ऑब्जेक्ट का ये क्रम चलता है ना, तो उसी क्रम में आपको सेंटेंस को बनाना है। जैसे पहला सेंटेंस लिखा हुआ है, storm were seen before the dark cloud. दूसरा है dark cloud were seen before the storm. फिर है dark clouds were seen before the storm. ये दोनों सेंटेंस एक ही जैसे लग रहे हैं, बी और सी जो है एक ही जैसे लग रहे हैं। आगे देखते हैं फोर नंबर क्या है, the storm before the dark cloud were seen.
The storm before the dark cloud were seen. अब इसमें आपको सही गलत को बताना है, इसमें कौन सा सही क्रम बैठेगा। तो पहला तो storm clouds, storm were seeing before the dark cloud, ये तो पहला एलिमिनेट कर देते हैं, हटा देते हैं। Dark clouds were seen before the storm, वो भी बी वाला भी वैसे ही है। The storm before the dark clouds were seen, the storm before the dark clouds were seen. नहीं, आपको ए और बी दोनों, हालांकि इसमें कुछ मिस्टेक हो गया है, इसमें एक्चुअल में बी और सी दोनों सही हो जाएगा, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ आते हैं। Question number seven, which of the following is correctly spelled. इनमें से जो दिए गए हैं, ये जो फोर वर्ड दिए गए हैं, इनमें से कौन सा वर्ड ऐसा है जो कि करेक्टली स्पेल्ड किया गया है? इसमें से कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि सही से, जिसका स्पेलिंग सही है? तो पहले हम लोग इसको देख लेते हैं, सॉरी, पहले हम लोग वंडर को देख लेते हैं। वंडर के स्पेलिंग क्या होता है? W O N D E R होता है। तो यहाँ पर ए लिखा हुआ है, होना क्या चाहिए? ई होना चाहिए। तो ये तो इनकरेक्ट हो गया। इसके बाद हम लोग दूसरे में आते हैं, बी नंबर में आते हैं। इसको देखिए क्या है ये, ब्लंडर। स्पेलिंग क्या होता है ब्लंडर का? B L U N D E R. क्या होता है? B L U N D E R. और यहाँ पर क्या है? ए आर लिखा हुआ है, ए लिखा हुआ है ना, होना क्या चाहिए? ई आर होना चाहिए। तो इसका मतलब क्या, ये भी गलत हो गया। फिर क्या है, इसको देख लेते हैं, thunder, T H U N D E R, thunder का स्पेलिंग तो सही लग रहा है। इसको देख लेते हैं, स्प्लेंडर, स्पेलिंग क्या होता है स्प्लेंडर का? S P L E N D O R, ये स्प्लेंडर। तो यहाँ पर देखिए ए लिखा हुआ है, होना क्या चाहिए? ई होना चाहिए, तो ये भी गलत हो गया। तो ओवरऑल कौन सा स्पेलिंग करेक्ट है? तो ये थंडर is correct. Thunder यहाँ पर T H U N D E R, thunder, thunder means क्या? तूफानी। चलो आगे बढ़ते हैं। एट नंबर क्या है? He is eager. Eager के साथ हमेशा टू आता है, always remember. He is eager to know his result, वो अपना रिजल्ट जानने के लिए बहुत ही ईगर है, उत्सुक है, लालायित है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट को पढ़ते हैं। Question number eight, read the passage given below, choose the correct option to answer the question that follow. चलो इस पैसेज को पढ़ना है और इससे रिलेटेड क्वेश्चन दिए होंगे आपको नाइन और टेन, उसे करना होता है। पहले इस पैसेज को ध्यान से पढ़ते हैं। But then I slowly saw that not only I was not free but my brothers and sisters were not free. कौन सा लेसन का है ये? जब जब मैंने धीरे धीरे महसूस किया कि केवल मैं ही, ऐसा नहीं कि मैं आज़ाद नहीं हूँ, मेरे भाई बहन भी आज़ाद नहीं हैं। I saw that it was not just my freedom that was curtailed. कहते हैं यह केवल मेरी ही आज़ादी नहीं थी जो कि कर्टेल्ड की गई थी, अर्थात कटौती की गई थी, छीन ली गई थी। But the freedom of everyone who looked like I did. जो भी मेरे आसपास लोग थे वे सब वास्तव में उसी प्रकार से थे जैसे मैं था। आगे बढ़ते हैं। That is when I join the African National Congress. जब मैंने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया। And that it that is when the hunger of my own freedom become to grower hunger for the freedom of my people. और वह भूख जो आज़ादी की भूख थी तेज़ी से बढ़ने लगती है। जब मैंने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस ज्वाइन किया तब वो जो मेरी आज़ादी की भूख थी लोगों के लिए वह तेज़ी से बढ़ने लगती है। It was his desire for the freedom of my people to live their lives with dignity and self respect that imitate my life. अर्थात बताते हैं मेरी इच्छा थी आज़ादी के प्रति कि जो लोग हैं वे अपना जीवन अपनी डिग्निटी के साथ जिएं, अपना सेल्फ रेस्पेक्ट के साथ जिएं। That transformed a frightened young man into a bold man. और इसी कारण से इस कार्य ने मुझे एक डरपोक से एक बहादुर व्यक्ति बना दिया था। That drove a law abiding attorney to become a criminal, जो कि एक कानून को मानने वाले को एक क्रिमिनल बना दिया था। That turn a family loyal lovely husband into a man without a home, जो कि एक पारिवारिक प्रेम करने वाला हस्बैंड अर्थात परिवार को प्रेम करने वाला हस्बैंड से मुझे एक बेघर बना दिया था। किसने? इस आज़ादी की भूख ने। किसके लिए? My people, मेरे लोगों के लिए। That force a life loving man to live like a monk, जिसने मुझे जीवन को प्रेम करने वाले एक अच्छे व्यक्ति से एक भिक्षु बना दिया था। किसने? मेरे लोगों को आज़ादी दिलाने की जो मेरे अंदर ललक पैदा होती है, भूख पैदा होती है, कब पैदा होती है? After joining African National Congress. ठीक, तो चलिए क्वेश्चन सामने आपके स्क्रीन पर हैं, आपको इस चलिए क्वेश्चन का आंसर देना है। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है। पहला क्वेश्चन क्या कहता है, ध्यान से पढ़िए इसको। ये a freedom of the author who was a black was कर्टेन्ड, अभी हम लोगों ने पढ़ा था ना, कर्टेन्ड, ये कर्टेल्ड, कर्टेन्ड मीन्स क्या होता है? कटौती करना, छीन लेना। Freedom of the author who was a black, वो जो फ्रीड ऑथर थे, क्या नाम था उनका? हम्म, नेल्सन मंडेला। हम्म, नेल्सन मंडेला, उनकी आज़ादी को कर्टेन कर लिया गया था, जो कि ब्लैक पीपल थे ना, हब्सी लोग थे, हब्सी में से थे। ब्लैक एंड वाइट अमेरिका में दो प्रकार के लोग रहते हैं ना, तो हब्सी लोगों को एक प्रकार से लाइक एनिमल बिहेव किया जाता था, लेकिन वो he was the first man who elected as the first president of America, black people, sorry not not America, Africa, South Africa. तो यहाँ पर which is the right answer? ये कर्टेल्ड मीन्स कटौती करना। अगला क्वेश्चन इसी पर है, थोड़ा सा, हाँ यस, और ऊपर कर लीजिए, यस। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन को पढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन है, the author felt the greater hunger for. Author ने अधिक भूख महसूस किया किस चीज़ के लिए? किस चीज़ के लिए उन्होंने अधिक भूख महसूस किया? The freedom of his parents, अपने माता पिता के आज़ादी के लिए, the freedom of his people, the freedom of his friend, the freedom of his neighbours. किसके लिए उन्होंने आज़ादी महसूस किया? मैंने बोला था फ्रीडम ऑफ my people, तो क्या है फ्रीडम ऑफ his people, अपने लोगों की आज़ादी के लिए उनके अंदर एक प्रकार की भूख पैदा होती है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर इलेवन की बात करते हैं, eleven to thirteen, choose the correct option to answer the following questions. पहला है इलेवन नंबर है, how much money did Lencho ask for. आप लोग कमेंट करके बताएँगे, how much money did Lencho ask for. Lencho ने कितने पैसे की मांग की थी स्टूडेंट्स? डेफिनेटली लेंचो ने ये हंड्रेड पेसोस की मांग की थी, हंड्रेड पेसोस की मांग की थी। हमको बताएँ, कमेंट करके बताएँ उन्हें प्राप्त कितना हुआ था, लेंचो को कितना पैसा प्राप्त हुआ था। ठीक है, वेरी गुड। अच्छा और बताएँ एक क्वेश्चन और बताइए कि, आ, किसने भेजा था, किसने पैसा उनको भेजा था? दो ऑप्शन दे रहा हूँ, गॉड ने भेजा था कि दो पोस्ट मास्टर। और बताइए लेंचो ने पोस्ट मास्टर और जो उनके एम्प्लॉयज़ थे उनको क्या बोला था? क्या बोला था? Yes very good, a bunch of crooks बोला था ना। अ बंच ऑफ क्रुक्स समझते ना, बेईमानों का समूह होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को ध्यान से पढ़िए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व कहता है what was Mahatma Buddha's early name. Mahatma Buddha का अर्ली नेम क्या था बताइए। सरमन एट बन, सरमन एट बनारस वाला था ना, चैप्टर लास्ट वाला उसमें है ना। महात्मा गौतम बुद्ध का अर्ली नेम बताइए। हम्म, क्या है? Siddha, Sadha, Siddhartha, Siddharth. That is correct, Siddhartha. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number thirteen, what was Valli's age. Valli की एज क्या थी? याद करो, आपको आंसर देना है। एक क्वेश्चन पूछ रहा हूँ, वल्ली का पूरा नाम क्या था? What was the full name of Valli? What was the full name of Valli? अच्छा बताइए, शहर, गांव से शहर का किराया कितना था?
हम्म, बताइए इसको आंसर। चलिए आप लोग के लिए बता छोड़ देता हूँ, आप लोग इसका आंसर देंगे। What was Valli's age? तो स्टूडेंट वल्ली की एज कितनी थी बताएँ? Eight years old. She was eight years old. अगले क्वेश्चन पे आते हैं, question number five. Question number five है, फिर sorry question number fourteen and fifteen. Read the given extract and choose the correct option to answer the following question. आपको ये एक्सट्रैक्ट पढ़ना है, ये स्टेंजा पढ़ना है और स्टेंजा पढ़ने के बाद आपको उससे रिलेटेड जो टू क्वेश्चन दिए हुए हैं फोर्टीन एंड फिफ्टीन, इसका आंसर देना है। तो पहले इसको पढ़ते हैं। Did you finish your homework Amanda? Amanda क्या अपना अपना काम पूरा कर लिया है? Did you tidy your room Amanda? Amanda क्या अपने कमरे को साफ कर लिया है? I thought I told you to clean your shoes Amanda. मुझे भी, मैं, मुझे लगता है कि मैंने तुम्हें तुम्हारे शूज़ क्लीन करने के लिए कहा था, क्या तुमने कर लिया अमेंडा? ये बात कौन बोलता है? उनकी माँ बोलती है, ठीक है ना। चलो अच्छा और एक क्वेश्चन पूछते हैं। ये अमेंडा, लेसन का नाम भी अमेंडा है, इसके पोएट कौन है? इसके पोएट कौन है बताइए सब लोग। इसके पोएट हैं, मैं लिख देता हूँ ये, इसके पोएट हैं Robin Klein, K L E I N. ये Robin Klein is the poet of the poem Amanda, ठीक है। चलिए तो पहला क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। पहला क्वेश्चन कहता है इसमें forty number, I here refers to, यहाँ पर आई लिखा हुआ है ना, ये किसको रिफर करता है? आई किसको रिफर करता है? I thought I told you to clean your shoes Amanda, माँ के लिए है ना, कहीं पर इसमें मदर के लिए आ रहा है क्या? या Amanda's mother. This is the right answer, this is the right answer. I यहाँ पर अमेंडा में आई किसके लिए रिफर किया गया है? माँ के लिए रिफर किया गया है। फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन देखिए, फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन कहता है अमेंडा नहीं, कहता है अम्मा अमेंडा है, अच्छा ये Amanda is suppose to finish. Amanda से क्या कल्पना की गई थी, क्या क्या चीज़ पूरा कर लेगी? फिनिश योर होमवर्क था ना? Yes exactly, her homework, her homework, hmm, her homework. चलिए तो इसी प्रकार से हम लोग सिक्सटीन टू ट्वेंटी आते हैं। बहुत ध्यानपूर्वक आपको पढ़ना है स्टूडेंट्स। अगर आप वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे, आपकी अच्छी प्रिपरेशन English से रिलेटेड हो जाएगी। प्रैक्टिस करते रहिए, बस समय पर आप लोग पढ़ते रहिए, इस चीज़ को रेगुलर पढ़ते रहिए, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करिए। चलिए हम लोग सिक्सटीन टू ट्वेंटी की बात कर लेते हैं। Choose the correct option to answer the following question. पहला सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन है, what was Tricki's actual problem? Tricky, Tricky की एक्चुअल प्रॉब्लम क्या थी?
फीवर था उसको, मलेरिया था उसको, मालन्यूट्रिशन था उसको, अर्थात कुपोषण का शिकार था, खाना नहीं खाता था या फिर खाना बहुत ज़्यादा खा जाता था। Vomiting because of excess food, अत्यधिक खाने के कारण वो वोमिटिंग करने लगता था। बताइए कौन सा आंसर सही होगा? डेफिनेटली मैंने ऑलरेडी टिक कर रखा है, vomiting because of excess food, अत्यधिक भोजन के कारण वो वोमिटिंग करने लगता था। This is the right answer, this is, this was the actual problem of Tricki. हम्म, चलिए 18, 19 एंड 20, 18 नंबर का जवाब देंगे आप लोग। 18 नंबर है the tehsildar told Ramlal to, तहसीलदार ने रामलाल को क्या कहा था? Send them to school, marry them soon, send them to the city, all of the above. क्या सही है इसमें बताइए। ऑफ कोर्स आप सभी लोग सही अच्छे से टिक लगा रहे होंगे, अच्छे से जवाब दे रहे होंगे, जवाब ज़रूर दीजिएगा। Send them to school, this is the right answer. Send them to school, this is the right answer. आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है 19 नंबर का क्वेश्चन देखिए। माटिल्डा, माटिल्डा से याद आ रहा है ना, नेकलेस खो गया था ना उसका। हम्म, माटिल्डा ऑलवेज रिमेन्ड, माटिल्डा हमेशा रहती थी, क्या रहती थी? अनहैप्पी रहती थी, हैप्पी रहती थी, डिलाइटेड मीन्स खुश रहती थी, या फिर कंटेंटेड संतुष्ट रहती थी। क्या रहती थी? She was, वह हमेशा नाखुश रहती थी, ठीक है ना, वो हमेशा नाखुश रहती थी। This is the right answer. चलिए अच्छा आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये लास्ट क्वेश्चन आपका है, 20 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। The writer of the lesson the making of a scientist is, बताइए the making of a scientist, ये सप्लीमेंट्री का है ना, the making of a scientist के लेखक का नाम बताइए। हम्म, बताइए क्या नाम था? कुछ लोग तो इसको जवाब दे देंगे ना, रिचर्ड एब्रॉट के बारे में लिखा गया था, Richard Ebright was a scientist, लेकिन उस लेसन के लेखक कौन थे? रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन थे ना। Very good, Robert W Peterson, this is the right answer. क्या राइट आंसर होगा? रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन। क्या? रॉबर्ट डब्ल्यू पीटरसन, ठीक है। तो चलिए इसी अब हम लोग जो हमारा छूटा हुआ था फर्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं अनसीन पैसेज का, ठीक है ना, अनसीन पैसेज वाला कर लेते हैं एक बार में फटाफट में, केवल इसकी समरी सुना दे, रीडिंग करके इसको समराइज कर देता हूँ बस, ठीक रहेगा ना, रीडिंग करके इसका स्टोरी सुना देता हूँ बस, आप लोग समझ जाएंगे, इससे बहुत टाइम वेस्ट नहीं करते हैं ना इसमें हम लोग, ठीक। अभी मुझे ट्वेल्थ क्लास को भी पढ़ाना है, चलिए कोई बात नहीं, समय की बहुत नेटवर्क प्रॉब्लम आ जाती है ज़्यादा तो प्रॉब्लम होती है, but I think you will cooperate. चलिए तो अनसीन पैसेज वाला है, read the following passage carefully and choose the correct option to answer the following question that follow. देखिए इसमें लिखा हुआ है, रीडिंग कर दो एक बार में पहले, following is an excerpt from the travelogue, अभी आएगा, अच्छा ये सॉरी, अभी ये आपका आंसर मिलेगा कहीं। The Innocents Abroad by Mark Twain. इसका मतलब क्या होता है, देखिए लिखा हुआ है following is an extract from the travelogue. बताया गया है इसमें कि निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देने के लिए एक यात्रा वृत्तांत लिया गया है। ट्रेवलॉग मीन्स यात्रा वृत्तांत लिया गया है द इनोसेंट अब्रॉड, जिसका नाम क्या है, द इनोसेंट अब्रॉड, जो कि किसके द्वारा लिखा गया है, बाई मार्क ट्वेन। तो कहने का मतलब क्या हुआ, जो निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर, निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर देने के लिए निम्नलिखित यात्रा वृत्तांत जिसका नाम है द इनोसेंट्स अब्रॉड का एक अंश है। ठीक है ना, पढ़ते हैं। A little afternoon on that distinguished Saturday I reach the ship and went on board. बताते हैं उस विशेष शनिवार की एक छोटी सी दोपहर में मैं जहाज पर पहुँचा और उसमें सवार हो गया। All was bustle, bustle means क्या होता है, इधर उधर पूरा डिस्टर्ब चल रहा था। बस्टल मीन्स क्या होता है, एक प्रकार से हलचल मची हुई थी। All was bus, all was bustle and confusion, मतलब हर जगह पूरा चहल पहल थी और हर जगह भ्रम से भरा हुआ था। The pier was crowded with carriage and man. तो जो पियर था, पियर मीन्स क्या होता है, जो घाटी थी, हाँ, जो पी-, घा-, जो एक प्रकार से घाटी थी वह गाड़ियों और आदमियों से बिल्कुल भरी हुई थी। Passengers were arriving and having on board, passengers वहाँ पहुँच रह-, रहे थे और उस, उस, आ, नाव में या उस शिप में बैठ रहे थे। हम्म, हरी ऑन बोर्ड, जल्दी जल्दी बैठ रहे थे। और the vessel deck was un, हाँ, encumbered with trunks and, well valise. इस तो वैलीज जो था, जो घा, जो आसपास सामान, इतने ढेर सारे सामान रखे थे और लोग वहाँ पर बैठे थे कि जो बोट था, जो जहाज़ था, वो भी इधर उधर हिल रहा था। The vessel's deck was, uh, encumbered with trunks and valise. Group of, uh, excursion, excursionist, ध्यान समझिएगा, एक, एक वर्ड आ रहा है यहाँ पर, ये मैं इसको अंडरलाइन कर देता हूँ, ये मैंने इसको अंडरलाइन कर दिया, ये एक्सकर्शनिस्ट, अभी आएगा एक वर्ड एक्सकर्शनिस्ट, इसका मतलब आपको बताऊंगा मैं। एक्सकर्शनिस्ट भी वैसे होता है एक प्रकार से पर्यटन ही होता है। और arrayed in unattractive travelling costumes, और जो वहाँ पे ट्रैवलिंग करने वाले लोग थे वो बिल्कुल ही अना-, अन-, अनाकर्षक तरीके से वेशभूषा पहने हुए थे। और ग्रुप ऑफ, अ, एक्सकर्शंस अरेड इन, क्या कहते हैं, हम्म, were moping about the drizzling rain, और जो वहाँ पे धीरे धीरे कर रिमझिम रिमझिम बारिश हो रही थी उससे भी इधर उधर दौड़ धूप कर रहे थे और उन्हें उसमें कष्ट सा महसूस हो रहा था। और देखिए क्या बात की गई, and, Wagons as so many moulting chickens. और बात की गई है इसमें कि इतने सारे पिघले हुए मुर्गियों के रूप में मुरझाए हुए दुबले पतले लोग वहाँ पर मालूम चल रहे थे। The gallant the gallant flag was up, अर्थात गैलेंट मीन्स क्या होता है? वीरता का प्रतीक, अर्थात जो वहाँ जो झंडा था वो वीरतापूर्वक ऊपर लहरा रहा था। थोड़ा सा और उसको ऊपर कर देता हूँ। जो ध्वज था वो वीरतापूर्वक लहरा रहा था। But it was under the spell too and hung limbs and disheartened by the mass. Altogether it was the bluest bluest spectacle. और जो झंडा ऊपर वीरतापूर्वक लहरा रहा था लेकिन वह भी मंत्रमुग्ध था। और बताते हैं कि मस्तूल से जो लटका हुआ, मस्तूल से लटका हुआ था, लेकिन वहाँ आसपास निराशा सी महसूस हो रही थी। कुल मिलाकर यह सबसे नीला और सबसे नीला था, एक प्रकार से स्पेक्टिकल की तरह, तमाशे की तरह मालूम चल रहा था। It was a pleasure excursion, there was no gainsaying that. कहते हैं यह एक आनंददायक भ्रमण था, इसमें कोई दो राय नहीं थी। Because the programme said so, क्योंकि यह कार्यक्रम ऐसा ही जान पड़ता था। It was so nominated in the bond, और ऐसा मालूम चलता था कि यह एक प्रकार से नामांकित किया गया बंधन था। But it surely hadn't the general aspect of one, लेकिन यह निश्चित रूप से नहीं था कि यह एक सामान्य पहलू हो। तो इस प्रकार से ये था अनसीन पैसेज का। हमको एटलीस्ट थ्री क्वेश्चन इससे रिलेटेड होंगे, हमको इसका आंसर देना है। पहला क्वेश्चन है why a Saturday described as that distinguish Saturday, उस सैटरडे को एक विशेष सैटरडे क्यों कहा गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा उस सैटरडे को एक विशेष सैटरडे कहा गया था क्योंकि उसी दिन तो उन्होंने प्रोग्राम बनाया था ना। तो इसका आंसर आपको मिलेगा अभी एबीसी करके इसमें देखिए दिया हुआ है। पहला, पहला ऑप्शन है इसमें because the much awaited Saturday has come when the voyage has to start, या फिर दूसरा है because Saturday was a holiday, या फिर सी नंबर हो सकता है because it is so on Saturday that people were allowed to board the ship. D number हो सकता है because it is in the afternoon on Saturday that ship would start the voyage. तो A number is correct students, A number is correct. ये because the much awaited Saturday had come when the voyage has to start, क्योंकि शनिवार का दिन ही वो दिन था जब समुद्री यात्रा में लोगों को जाना था, इसलिए यह विशेष दिन था। तो यह हो गया पहले क्वेश्चन का आंसर। उसी प्रकार से क्वेश्चन नंबर टू देखिएगा, who was एक्सकर्शनिस्ट्स, जो एक्सकर्शनिस्ट कौन लोग थे, एक्सकर्शनिस्ट कौन लोग थे, अर्थात पर्यटन के बारे में बात कर रहा है यहाँ पर। मैंने भी आपको बताया था थोड़ा सा ना, चलिए इसको देख लेते हैं। They are the research students, they are the pilgrim, they are the musician, या फिर they are tourist on a leisure trip. ये वाला करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। इसको आप लोग ध्यान से समझिएगा। This one is correct answer. क्या है ये? They are tourist on the leisure trip, क्योंकि वो खाली समय में ट्रिप पर जा रहे थे, ठीक है ना। और ऑप्शन पे बात कर लें अगर, तो यहाँ पे लिखा हुआ है जैसे, हम्म, they are the research students, वे रिसर्च के विद्यार्थी थे? नहीं, बिल्कुल नहीं थे। दे वर पिलग्रिम्स, वे पिलग्रिम थे, वे तीर्थयात्री थे? बिल्कुल नहीं थे। दे आर म्यूजिशियंस, वे संगीतिक संगीतकार थे? नहीं। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा? वे टूरिस्ट थे जो कि खाली समय में समुद्री ट्रिप पर जा रहे थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री देखिएगा। This passage is related with, यह पैसेज किससे रिलेट कर रहा है? ट्रेवेलॉग से, बायोग्राफी से, ऑटोबायोग्राफी से। ट्रेवेलॉग मीन्स मैंने क्या बताया था? यात्रा वृत्तांत। तो शुरुआत में ही ना मैंने सबसे ऊपर बताया था आपको ट्रेवेलॉग। यहाँ पे देखिए ये ट्रेवेलॉग, ये मैंने इसकी बात की थी। एक मिनट, ये ट्रेवेलॉग की मैंने बात की थी ना, यात्रा वृत्तांत। तो ये पैसेज किससे रिलेटेड है? यह पैसेज ट्रेवेलॉग अर्थात यात्रा वृत्तांत से रिलेटेड है। तो this is the right answer. तो dear students, I hope you have found this video useful. If you found this video useful, please like and share your friends. If you are new in my channel, please subscribe the channel. So guys, see you with the next model paper next day. तब तक के लिए thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।